Hallelujah, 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 hallelujah. So आज हम लोग परमेश्वर के पवित्र वचन में से जो देखना चाहते हैं, चमत्कार होने के तीन कारण, यानी कि चमत्कार कैसे होते हैं, तीन कारण और भी हो सकते हैं, लेकिन तीन कारणों पे हम लोग, तीन बातों पे हम लोग ध्यान देंगे। पहली बात तो यह है, चमत्कार कब होता है, है ना। तीन, तीन बातों पे हम लोग ध्यान दे रहे हैं। चमत्कार कब होता है? जब आप प्रार्थना करते हैं तब चमत्कार होता है। जब आप प्रार्थना करते हैं तब चमत्कार होता है, जब आप प्रार्थना करते हैं। दूसरा, विस्तार में जाएंगे हम लोग। दूसरा, जब परमेश्वर के दास आपके लिए प्रार्थना करते हैं, पास्टर, इवेंजलिस्ट, बिशप, जो भी चरवाहे हैं, और पास्टर जो है वो कॉमन शब्द है, जब पास्टर आपके लिए प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर चमत्कार करते हैं। आम ये पवित्र बाइबल में हम लोग सब जगह देख सकते हैं। पहला, जब खुद प्रार्थना करते हैं, जब खुद हम लोग प्रार्थना करते हैं तो चमत्कार होते हैं। दूसरा, जब पास्टर, परमेश्वर के दास, परमेश्वर के नबी प्रार्थना करते हैं दूसरों के लिए, जिसे मध्यस्थ की प्रार्थना कह-, कहते हैं, बिचौले वाली प्रार्थना कहते हैं, मध्यस्थ की प्रार्थना कहते हैं। तो जब परमेश्वर के दास मध्यस्थ की प्रार्थना करते हैं, हे परमेश्वर इसको चंगा कर, हे परमेश्वर इसको चंगा करो, हे परमेश्वर ये ऐसा करो, <coughs> वो जो मध्यस्थ की प्रार्थना होती है, परमेश्वर के दास लोग जो होते हैं जब प्रार्थना करते हैं उसके द्वारा चमत्कार होता है। और तीसरा, परमेश्वर जिस पर दया करना चाहते हैं उस पर दया करते हैं, उसके जीवन में चमत्कार करना चाहते हैं, जिसके, जिस पे चमत्कार करना चाहते हैं चमत्कार कर देते हैं, चाहे वो प्रार्थना कर रहा है चाहे नहीं कर रहा, चाहे पास्टर उसके लिए प्रार्थना कर रहा है चाहे पास्टर उसके लिए प्रार्थना नहीं कर रहा। समझिए इस बात को। वो पहला कारण जो होता है वो खुद प्रार्थना करने से चमत्कार होते हैं, वो भी नहीं कर रहा प्रार्थना। दूसरा, जो परमेश्वर के दास लोग प्रार्थना करते हैं और उसके जीवन में चमत्कार होता है, वो भी वो प्रार्थना नहीं करवा रहा या नहीं हो रहा। <clears throat> लेकिन तीसरा जो है कि परमेश्वर अपने आप ही जिस पे दया करना चाहते हैं दया कर देते हैं। वो ना तो मांग रहा है परमेश्वर से और ना ही मध्यस्थ की प्रार्थना उसके लिए हो रही है।
सिर्फ परमेश्वर ने चाहा और परमेश्वर ने कर दिया, बस, कोई किंतु कोई परंतु नहीं। परमेश्वर कुछ नहीं देख रहे, उसके विश्वास को नहीं देखते, उसकी बातों को नहीं देखते, उसके अंदर क्या कुछ है नहीं देखते, उसकी कमियों को नहीं देखते, उसकी घटियों को नहीं देखते, किसी बातों की ओर ध्यान नहीं देते। परमेश्वर ने करना है तो कर दिया, बस। <coughs> ये तीन जो मेनली हैं जिस पे आज हम लोग चर्चा करना चाहते हैं परमेश्वर के पवित्र वचन में से। लेकिन क्या कारण है कि आप प्रार्थना भी कर रहे हैं तो भी चमत्कार नहीं हो पा रहा, यानी कि आपकी प्रार्थना को उत्तर नहीं आ रहा। पास्टर आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं तो भी कोई उसका लाभ नहीं हो पा रहा। और तीसरा, परमेश्वर भी दया नहीं कर रहे। क्यों नहीं ऐसा हो, हो पा रहा? क्यों इन तीनों से के द्वारा चमत्कार नहीं हो पा रहा? आपकी खुद की प्रार्थना से, परमेश्वर के दास की, चाहे कलीसिया की प्रार्थना से, और परमेश्वर की अपनी इच्छा के अनुसार जो अनुग्रह करना चाहते हैं वो, तो क्यों नहीं हो पा रहा? इस तीन कारणों की ओर हम लोग चलेंगे। और क्यों हो जाता है जब आप खुद प्रार्थना करते हैं चमत्कार हो जाता है, क्यों हो जाता है? जब पास्टर जी आपके लिए प्रार्थना करते हैं क्यों हो जाता है, ऐसा कैसे हो जाता है? और जब परमेश्वर आप पे आपके जीवन में चमत्कार करना चाहते हैं तो कैसे कर देते हैं? परमेश्वर के पवित्र वचन में से हम लोग पढ़ेंगे। हालेलुया। <coughs> आइए, पहली बात मेनली हम लोग इस पे आ, कई बातों को सीखेंगे इसके दूसरे हिस्से में चलकर। और पहली तो आसान से आपको मैं बता दूं, खुद समय की प्रार्थना से जो चमत्कार होता है, आप खुद प्रार्थना करते हैं चमत्कार हो जाता है। सीधी सी बात, मत्ती सात अध्याय पढ़िएगा, मत्ती सात अध्याय सात वचन पढ़िएगा, सात अध्याय सात वचन। रबा रशीदा रखला सब बाबा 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 तना खला बा।
मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा।
हाँ, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। बस अगर आप खुद, ये चमत्कार पाने का एक तरीका है, अगर आप खुद मांग रहे हैं तो आपके जीवन में होगा। मैंने देखा बहुत से पवित्र लोगों को, मैंने देखा बहुत से भक्त लोगों को, मसीह भक्त लोगों को, उनके जीवन में आत्मिक तो उन्नति है लेकिन ब्लेसिंग नहीं है, आशीष नहीं है। तो उसका कारण क्या है? उस, उनके जीवन में आशीष क्यों नहीं आ रही? उनके जीवन में ऐसे चमत्कार नहीं हो पा रहे, क्यों नहीं हो पा रहे? क्योंकि वो मांग ही नहीं रहे, वो परमेश्वर से मांगते ही नहीं है। जब मांगते नहीं है तो उन्हें मिलता ही नहीं है, जब मांगते नहीं है तो उन्हें मिलता नहीं है।
ये है, जो मांगते ही नहीं है तो उन्हें मिलता नहीं है। इसका नौ और नौ, दस और ग्यारह वचन पढ़िएगा।
तुम में से ऐसा कौन मनुष्य है कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तो वह उसे पत्थर दे,
तुम में से ऐसा कौन मनुष्य है जिसका पुत्र उससे रोटी मांगे और पिता उसे पत्थर दे? हम्म
या मछली मांगे तो उसे सांप दे?
हम्म।
अतः जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो
जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो
तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्तुएं क्यों ना देगा?
तो हम्म तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्तुएं क्यों ना देगा? तो इसका मतलब चमत्कार होता है जब आप प्रार्थना में मांगते हैं। आपको पता है प्रार्थना में कैसे मांगना होता है, प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं हम लोग। तो जब आप प्रार्थना में मांगते हैं तो चमत्कार होता है, यानी कि आपने मांगा कि मेरे लिए यह हो जाए और परमेश्वर ने कर दिया। जैसे परमेश्वर ने कर दिया उसी को तो चमत्कार कहते हैं। आप कहेंगे मैंने प्रभु से यह मांगा था, मैंने यह प्रार्थना की थी, परमेश्वर ने मेरे लिए ऐसा कर दिया। तो यही यही तो चमत्कार है। अपने मांगने वालों को अच्छी वस्तुएं क्यों ना देगा? परमेश्वर अच्छी वस्तुएं देंगे, परमेश्वर अच्छी वस्तुएं देंगे जब आप मांगेंगे, जब आप मांगेंगे। तो जब आप मांग रहे हैं परमेश्वर के नाम से, पिता से, तो वो तुम्हारे लिए पूरा करेगा। तो चमत्कार पाने का, चमत्कार होने का पहला कारण जो है यही होता है, आप मांगते हैं और परमेश्वर पूरा कर देते हैं, परमेश्वर से पूरा कर देते हैं और चमत्कार हो गया। लेकिन आज जो मैं बात कर रहा हूं कि कई बार आप मांगते हैं और पूरा ही नहीं होता, चमत्कार नहीं होता। तो ये क्यों नहीं हो पाता? देखिए मरकुस नौ अध्याय उसका तेईस वचन लिखा है, विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है। विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है। यानी कि जब आप मांगते हैं, आप विश्वास से मांगते हैं, तो आपके जीवन में परमेश्वर चमत्कार कर देते हैं। पहला बात जो मैं आपको बता रहा हूं, आप विश्वास से मांगते हैं, परमेश्वर से मांगते हैं, यानी कि आप प्रार्थना करते हैं, आप प्रार्थना में मांगते हैं और परमेश्वर उस प्रार्थना को सुनकर कहते हैं हाँ ठीक है मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूं, और आप तुम्हारे लिए वो कर देते हैं। इसी को चमत्कार कहते हैं। तो ये चमत्कार कैसे मिला आपको? आपने खुद प्रार्थना की, परमेश्वर मसीह जी ने आपके लिए चमत्कार कर दिया। इसमें दूसरों का कोई योगदान नहीं है। आपने खुद प्रार्थना की, प्रभु यीशु मसीह ने चमत्कार कर दिया। क्योंकि विश्वास से मांगे, कोई संदेह ना करें, विश्वास से मांगने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है, जैसे लिखा है मरकुस नौ तेईस में लिखा है, विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है। अब रहेगी बात भी चमत्कार होता क्यों नहीं?
ये दोनों बातें मिक्स करके मैं आपको बता रहा हूं, इकट्ठी बता रहा हूं। तीन कारण जो है ना होने के चमत्कार। चमत्कार होता क्यों नहीं है, है ना? ये बात तो आपको जुबानी मालूम होगी। याकूब एक अध्याय छह और सात वचन, याकूब की पत्री एक अध्याय छह और सात वचन। आपने मांगा भी, लेकिन कुछ तो ऐसे जो मांगते ही नहीं है। जब मांगते नहीं है तो उनके जीवन में चमत्कार कैसे होगा? लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो मांगते हैं और बाइबल में लिखा कि बुरी मनसा से मांगते हैं, इसलिए उनके लिए नहीं होता। लेकिन तीसरा वो लोग हैं जो मांगते तो हैं लेकिन विश्वास के साथ नहीं मांगते। याकूब एक अध्याय छह और सात वचन में लिखा है,
विश्वास से मांगे और कुछ संदेह ना करें,
विश्वास से मांगे, कोई संदेह ना करें।
क्योंकि संदेह करने वाला समुद्र की लहर के समान है,
समुंदर की लहरों के समान है जो हवा से उछलती और बहती है, उछलती है। हाँ,
जो हवा से बहती और उछलती है।
हम्म
ऐसा मनुष्य ये न समझे कि मुझे प्रभु यीशु से कुछ मिलेगा।
हम्म
वह व्यक्ति दुचिता है और अपनी सारी बातों में चंचल है।
हाँ, वो व्यक्ति दो चित्ता है। ऐसा व्यक्ति वो ना सोचे मुझे प्रभु से कुछ मिलेगा। तो ऐसे लोगों के लिए जो खुद प्रार्थना तो कर रहे हैं, खुद मांग रहे हैं यानी कि, लेकिन विश्वास से नहीं मांग रहे, तो इसलिए उनके जीवन में चमत्कार नहीं होता। या तो मांगते नहीं है इसलिए उनके जीवन में चमत्कार नहीं होता। अगर मांगते हैं तो विश्वास से नहीं मांगते, तो दो चित्ते हैं इसलिए उनके जीवन में नहीं होता। जब मांगते हैं तो वो बुरी लालसा से मांगते हैं, जैसे वचन में लिखा हुआ है, तो इसलिए उनके जीवन में नहीं होता। ये तो थी पहली बात, खुद की प्रार्थना से, समय की प्रार्थना से। आप खुद प्रार्थना कीजिए विश्वास के साथ, परमेश्वर आपके जीवन में चमत्कार करेंगे। अगर आप विश्व, आपके विश्वास के साथ प्रार्थना नहीं करेंगे तो परमेश्वर चमत्कार नहीं करेंगे। जब आप मांगेंगे ही नहीं तो परमेश्वर नहीं करेंगे। आप चमत्कार को मांगेंगे तो <coughs> होगा, तो आपके लिए चमत्कार होगा, तो आपके लिए चमत्कार होगा। हालेलुया। और अब दूसरी बात जो कि परमेश्वर के दास लोग जहां चर्च की कलीसिया ना मध्यस्थ की जब प्रार्थना करती है तो परमेश्वर चमत्कार करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है मध्यस्थ की प्रार्थना की भी जा रही है तो भी चमत्कार नहीं होता। क्यों नहीं होता? तो क्यों होता है? ये जो ये असल में तीसरा नंबर पे इसको हम लोग बाद में हम लोग समझेंगे इसको, क्योंकि ये सब्जेक्ट लंबा है लेकिन और विशेष भी है, खास भी है। तो इसलिए हम लोग जो तीसरे नंबर वाला उसको दूसरे नंबर पे पहले हम लोग पढ़ते हैं, वो है परमेश्वर की इच्छा से, परमेश्वर की मर्जी से। आपने मांगा या नहीं मांगा, आपके लिए मध्यस्थ की प्रार्थना हुई या नहीं हुई, अगर परमेश्वर करना चाहते हैं आपके लिए तो वो करेंगे।
अगर परमेश्वर आपके जीवन में चमत्कार करना चाहते हैं तो करेंगे। एक वचन पढ़िएगा, रोमियो नौ अध्याय, रोमियो नौ अध्याय पंद्रह और सोलह वचन। रोमियो नौ अध्याय पंद्रह और सोलह वचन।
क्योंकि वह मूसा से कहता है, मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं
परमेश्वर परमेश्वर ने मूसा से कहा था, मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं,
और जिस किसी पर कृपा करना चाहूं उसी पर कृपा करूंगा।
जिस किसी पर कृपा करना चाहूं उस पर कृपा करूंगा। फिर से पढ़ो,
मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं
मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं
उस पर दया करूंगा, और जिस किसी पर कृपा करना चाहूं
उस पर दया करूंगा, जिस किसी पर कृपा करना चाहूं उस पर कृपा करूंगा।
उसी पर कृपा करूंगा।
बस, कौन परमेश्वर को रोक सकता है चमत्कार करने से? परमेश्वर कहते हैं मैं जिस पे दया करना चाहूंगा करूंगा, कोई नहीं मुझे रोक सकता। जिस पे मैं कृपा करना चाहूंगा करूंगा, जिसके जीवन में मैंने चमत्कार करना करूंगा, कुछ नहीं मैंने देखना, मैंने करना है, तरस खाना है, तरस खाकर उसके जीवन में चमत्कार कर दिया, कर दिया, बस। जिस पे मैं जिंदगी में, जीवन में चमत्कार करना चाहूं करूंगा, जिस पे मैं कृपा करना चाहूं करूंगा, जिसमें दया करना चाहूं करूंगा। तो ये दूसरा कारण है चमत्कार होने का। पहला, जब आप प्रार्थना करते हैं खुद, जब आप प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, जब आप प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करते हैं, तो आपके जीवन में चमत्कार होता है। लेकिन जब आप प्रार्थना तो करते हैं लेकिन विश्वास के साथ नहीं करते तो चमत्कार नहीं होता। दूसरा, आप परमेश्वर की जो कृपा है, परमेश्वर की दया जो है, वो परमेश्वर कहते हैं मैं जिस पे दया करना करूंगा, जिस पे कृपा करना चाहूं करूंगा, कौन मुझे रोक सकता है? जिसके जीवन में मैंने चमत्कार करना करूंगा, मेरी मर्जी मैं करूंगा, परमेश्वर कहते हैं। <coughs> तो जिस पे परमेश्वर दया करना चाहे करेंगे। तो यह होता है दूसरा कारण चमत्कार होने का, कि जिस पे जिस पे परमेश्वर चाहते हैं भी मैं इस पे इसके जीवन में चमत्कार करूंगा, कर देते हैं। इस पे मैं दया करूंगा, करूंगा, इस पे मैं कृपा करूंगा, करूंगा। <coughs> लेकिन परमेश्वर के लोगों, बात यह है, चमत्कार ना होने का दूसरा कारण भी यही होता है कि परमेश्वर दया नहीं करते, परमेश्वर कृपा नहीं करते। परमेश्वर कहते हैं नहीं दया करनी इस पे, नहीं कृपा करनी, इस पे तरस नहीं खाना। देखिए, आपके मन में भी कभी ना कभी किसी व्यक्ति के प्रति तरस आया होगा।
जो व्यक्ति आपके विरुद्ध बुड़बड़ा रहा है, जो व्यक्ति आपके विरुद्ध में कुछ ऐसी बातें बोल रहा है, जो व्यक्ति आपके विरुद्ध में कुछ ऐसा ऐसा आपको उकसा रहा है, क्या आपके मन में उसके प्रति तरस आया? नहीं आया और नहीं आता। अगर वो इस प्रकार से कार्य करता है, अगर वो इस प्रकार से बोलचाल करता है, अगर इस प्रकार से वो व्यवहार करता है कि आपके मन में उसके प्रति तरस आ जाता है, भी नहीं बेचारा चलो कोई बात नहीं, इसको ब्लेस करो, तो आप उसे आशीष देते हैं। लेकिन वो अगर, अगर अकड़ की बातें कर रहा है, अगर अहंकार की बातें कर रहा है, जहां क्रोध दिलाने वाली बातें करता है, जब क्रोध दिलाने वाली बातें करता है तो उस पर कैसे परमेश्वर दया करें, उस पर कैसे परमेश्वर तरस खाएं? अगर वो कुड़कुड़ाने की बातें करता है, अगर वो बुड़बुड़ाने की बातें करता है, तो परमेश्वर कैसे करें? फिर परमेश्वर नहीं करते। एक वचन पढ़िएगा, मरकुस छह अध्याय चौंतीस वचन, मरकुस छह अध्याय और चौंतीस वचन।
उसने उत्तर कर बड़ी भीड़ देखी और उन पर तरस खाया, क्योंकि वह उन भेड़ों के समान थे जिनका कोई रखवाला न हो, और वह उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा।
ठीक है, तो यहां पर प्रभु यीशु मसीह को तरस आया उन लोगों पे, क्योंकि वो तीन दिन से प्रभु यीशु मसीह के साथ थी। वो भीड़ जो थी वो तीन दिन से प्रभु यीशु मसीह के साथ थी। ठीक है, जब प्रभु यीशु मसीह के साथ थी तीन दिन से, प्रभु ने देखा ये बेचारे मेरे पीछे चल रहे हैं, ये बेचारे भूखे प्यासे मेरे पीछे चल रहे हैं, चलो ठीक है इन पे तरस खाता हूं। और इतना बड़ा चमत्कार कर दिया, आपको मालूम है, पांच रोटियों से पांच हजार लोगों को सबको खिलाया वहां पर। अगर वो कहते कि प्रभु यीशु मसीह हम तो तेरे साथ हैं, तीन दिन हो गए, हमें तो चमत्कार दिखा, हमारे पास तो रोटी नहीं है, ये पांच रोटियां पड़ी हैं, इनको आप ऐसा करो पांच रोटियों से सब पांच हजार खा लें, कुछ करके दिखाओ, ऐसा करके दिखाओ, तो परमेश्वर उस पर दया नहीं करते, परमेश्वर उस पर तरस नहीं खाते। हम तो तीन दिन से प्रभु यीशु मसीह जी तुम्हारे साथ चल रहे हैं, हम तो तीन एतवार से जो है वो तुम्हारे साथ चल रहे हैं, हम तो तीन महीने से तुम्हारे साथ चल रहे हैं, हम तो तीन सालों से परमेश्वर प्रभु यीशु जी तुम्हारे साथ चल रहे हैं, है ना, हम लोग तो तीन दिन से व्रत रखा हुआ है, हम लोग तो तीन दिन से प्रार्थना कर रहे हैं। सो अगर क्रोध दिलाने वाली बातें, अगर कुड़कुड़ाने वाली बातें, अगर बुड़बुड़ाने वाली बातें होती तो वहां चमत्कार नहीं होता। परमेश्वर जिस पे करना चाहते करते हैं।
यहां पर विश्वास मायना नहीं रखता। परमेश्वर चमत्कार करना चाहता, जिस पे दया करना चाहते हैं करते हैं, लेकिन तरस उसी पर ही सिर्फ तरस खाते हैं जो तरस का पात्र हो, जो मतलब वो ऐसे एक एक मैं आपको करता हूं, गिनती चौदह अध्याय पढ़िएगा, मुझे याद आ गया एक वचन। गिनती चौदह अध्याय एक वचन पढ़िएगा पहले।
तब सारी मंडली चिल्ला उठी और रात भर वह लोग रोते ही रहे।
हम्म
और सब इजरायली मूसा और हारून पर बुड़बुड़ाने लगे और सारी मंडली उनसे कहने लगी, भला होते कि हम मिस्र में ही मर जाते।
हम्म हाँ, तो इसका छब्बीस और सत्ताईस वचन पढ़िए।
फिर यहोवा ने मूसा और हारून से कहा, यह बुरी मंडली मुझ पर बुड़बुड़ाती रहती है, उसको मैं कब तक सहता रहूं?
ये बुरी मंडली मुझ पर बुड़बुड़ाती रहती है, ये बुरी मंडली मुझ पर बुड़बुड़ाती रहती है, ये मुझ पर बुड़बुड़ाती रहती है। हाँ पढ़िएगा फिर से। ये
यह बुरी मंडली मुझ पर बुड़बुड़ाती रहती है,
ये बुरी मंडली मुझ पर बुड़बुड़ाती रहती है,
उसको मैं कब तक सहता रहूं?
मैं कब तक सहता रहूं इसको, मैं कब तक सहता रहूं?
इजरायली जो मुझ पर बुड़बुड़ाते रहते हैं, उनका यह बुड़बुड़ाना मैंने सुना है।
हाँ, इनका बुड़बुड़ाना मैंने सुना है, मैं कब तक सहता रहूं? अब नहीं, परमेश्वर ने कहा। तो आगे जब कर पढ़ेंगे तो इसी अध्याय में उनके लिए चमत्कार, मतलब जो चमत्कार यहां हो सकता था वो चालीस साल बाद हुआ। जो चमत्कार आज हो सकता था वो चमत्कार उनके जीवन में चालीस साल बाद हुआ। और कई तो बूढ़े थे, चालीस साल बाद वो मर गए, उनके जिंदगी में उन्होंने देखा ही नहीं चमत्कार। लिखा हुआ है जो बूढ़े थे वो मर गए थे चालीस सालों में, तो उन्होंने देखा ही नहीं चमत्कार। परमेश्वर के लोगों, आप परमेश्वर जिस पे चमत्कार करना चाहते हैं करते हैं। पहला मैंने आपको बताया आपकी प्रार्थनाओं से, दूसरा मैंने बताया परमेश्वर जिस पे चमत्कार करना चाहते हैं करते हैं, जिसको ब्लेस करना चाहते हैं करते हैं। लेकिन परमेश्वर ये जरूर देखते हैं, ये सारी रात ही रोते रहे और बुड़बुड़ाते रहे। कुछ लोग ऐसे हैं दुख को देखकर सारी रात रोते रहते हैं और प्रार्थना करते रहते हैं। दोनों में अंतर समझिएगा ध्यान से। कुछ लोग ऐसे हैं दुख को देखकर सारी रात रोते रहते हैं और प्रार्थना करते रहते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं दुख को देखकर सारी रात रोते रहते हैं और बुड़बुड़ाते रहते हैं। अब जिन्होंने तो बुड़बुड़ाया, उनके लिए कुछ नहीं है, उनके लिए चमत्कार नहीं है, उन पर दया नहीं की जाती, उन पर तरस नहीं खाया जाता। लेकिन जो रो तो रहे थे, लेकिन प्रार्थना कर रहे थे, परमेश्वर हम पर दया करो, परमेश्वर हम पे तरस खाओ। परमेश्वर ने कहा ठीक है, मैं तरस खा लेता हूं। जब उसकी राजा की उम्र बढ़ी थी पंद्रह साल, जब पंद्रह साल उसकी उम्र बढ़ी, यशायाह ने आकर कहा कि राजा परमेश्वर ने मुझे संदेशा दिया, अभी जो भी वसीयत करनी उसको कर दे, अब तू नहीं बचेगा, तू मर जाएगा। तू अंदर जाकर बिलख बिलख कर रोने लग गया, हे परमेश्वर मुझे मेरे पे दया करो, मैं तो ऐसा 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 ऐसा। परमेश्वर ने कहा जा, मैं उस पर दया कर रहा हूं, उसको कह भी मैं तेरे पंद्रह साल उम्र बढ़ा देता हूं। तो अब उसके लिए किसने प्रार्थना की थी? वो समय प्रार्थना की उसने, परमेश्वर ने उस पर दया की और उस, उनके जीवन में चमत्कार हो गया। हालेलुया, हालेलुया। तो परमेश्वर जिस पे दया करना चाहते करते हैं, और जिस पे नहीं करना चाहते वो नहीं करते। इसलिए नहीं करते तो चमत्कार नहीं होता, दया करते हैं तो चमत्कार होता है। और चमत्कार ना होने का कारण जो दूसरा है वो यही कारण है कि आप दया के पात्र नहीं बनते, आप कुड़कुड़ाना और बुड़बुड़ाना नहीं छोड़ते। आप रोते तो हैं लेकिन बुड़बुड़ा बढ़ाकर बुड़बुड़ाते हुए रोते हैं, प्रार्थना करते हुए नहीं रोते। आप बिलखते तो हैं, गिड़गिड़ाते तो हैं, लेकिन प्रार्थना में नहीं, बुड़बुड़ाने में। <coughs> आपकी प्रार्थना बुड़बुड़ाने की होती है, तो इसलिए परमेश्वर चमत्कार नहीं करते। तो आप इस प्रकार से अपना व्यवहार करें कि परमेश्वर आप पर तरस खाए और आपको आशीष दे। हालेलुया। और मेनली जो तीसरी बात और अंतिम बात जो थी जिस पे अपना हम लोगों ने जो बात करनी है, परमेश्वर चमत्कार करते हैं मध्यस्थ की प्रार्थना से। जन की चाहे पास्टर आपके लिए कर रहा है, चाहे चर्च आपके लिए कर रही है, मध्यस्थ की प्रार्थना से परमेश्वर चमत्कार करते हैं। जन के पास्टर की प्रार्थना से परमेश्वर चमत्कार करते हैं। कोई भी नबी है, प्रेरित है, अपोस्टल है, जो भी आप कहें उसको, उसकी प्रार्थना से परमेश्वर क्या करते हैं? चमत्कार करते हैं। हालेलुया। और कई बार नहीं भी करते, जब नहीं करते उनकी प्रार्थना से तो क्यों नहीं करते, और जब करते हैं तो क्यों करते हैं? जन के चमत्कार पाने का जो तीसरा तरीका है, कैसे चमत्कार पा सकते हैं और कैसे चमत्कार नहीं पा सकते, उस पर हम लोग विशेष बात करेंगे। आपको थोड़ा सा इस बात को समझना है बहुत ध्यान से। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है, परमेश्वर के दास लोग प्रार्थना करते हैं और परमेश्वर चमत्कार करते हैं।
ये तो तीसरा तरीका था कि जब भी परमेश्वर के दास लोग प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर सुनते हैं और चमत्कार करते हैं। लेकिन ना होने के कारण क्या है? चमत्कार क्यों नहीं होते? एक शब्द में आपको बोलूं, यहां आदर नहीं वहां चमत्कार भी नहीं। अगर आप परमेश्वर के दास का आदर नहीं करते, अगर आप परमेश्वर के नबी का आदर नहीं करते, अगर आप पास्टर जी का आदर नहीं करते, बिशप का आदर, आदर नहीं करते, तो चमत्कार नहीं होता, चमत्कार नहीं होता। यहां आदर नहीं है वहां चमत्कार नहीं है। हां, अभी मैं एक, एक पढ़िएगा एक बार, मरकस छह अध्याय, मरकस छह अध्याय एक से पांच वचन पढ़िएगा, एक से लेकर पांच वचन तक। मरकस की अंजील छह अध्याय एक वचन से लेकर पांच वचन तक पढ़िएगा।
वहां से निकलकर वहां से निकलकर वह अपने देश में आया
हाँ, प्रभु यीशु मसीह अपने देश में आया।
और उसके चेले भी उसके पीछे गए।
हाँ, चेले भी प्रभु यीशु मसीह के साथ थे। हम्म,
सब्त के दिन वह आराधनालय में उपदेश करने लगा।
हाँ, आराधनालय में उपदेश करने लगा सब्त के दिन।
बहुत से लोग सुनकर
हम्म,
चकित हुए और कहने लगे, इसको ये बातें कहाँ से आई? यह कौन सा ज्ञान है जो उसको दिया गया है?
हाँ, ये, हाँ, हाँ, बोलो, चलो।
कैसे सामर्थ्य के काम इसके हाथों से प्रकट होते हैं?
हम्म,
क्या ये वही बढ़ई नहीं जो मरियम का पुत्र और याकूब, योसेस, यहूदा और शमौन का भाई है?
हाँ, तो लोग कहने लगे, अरे ये, ये तो बढ़ई का पुत्र नहीं है, तरखान का, लकड़ी का मिस्त्री का, ये तो बढ़ई का पुत्र है यीशु, और ये तो मरियम का लड़का है, और ये उनका भाई नहीं है क्या, यकूब का और किसका, यकूब,
याकूब, योसेस, यहूदा, शमौन।
हाँ, ये मरियम और यूसुफ से जो पैदा हुए थे, वो चार जने जो मरियम और यूसुफ से पैदा हुए थे, जिनको प्रभु यीशु मसीह का भाई भी कहा जा सकता है, क्योंकि मरियम माँ तो एक ही थी, तो जो पैदा हुए ये उनके, इसके भाइयों के नाम है, ठीक है। इनमें से जो यकूब है उसने यकूब की पत्री लिखी है, जो मरियम से और यूसुफ से पैदा हुआ था। तो मरियम और यूसुफ की लड़कियां भी थी, जिसे अपने प्रभु यीशु मसीह की बहनें भी कह सकते हैं ना, दो से अधिक थी, कम से कम दो थी, दो से अधिक थी। तो वो कहने लगे, अरे ये तो बढ़ई का पुत्र है, ये तो मरियम का लड़का है, ये तो याकूब का भाई है, ये तो शिमोन का भाई है, इसकी तो बहनें यहां हमारे बीच में नहीं रहती, वही तो है। पढ़ना फिर से।
क्या ये वही बढ़ई नहीं जो मरियम का पुत्र और याकूब, योसेस, यहूदा और शिमोन का भाई है?
हम्म हम्म
क्या उसकी बहनें हमारे, क्या उसकी बहनें यहाँ हमारे बीच में नहीं रहती?
उसकी बहनें हमारे बीच नहीं रहती, हमारे बीच में तो उनकी बहनें रहती हैं। हाँ,
इसलिए उन्होंने उसके विषय में ठोकर खाई।
प्रभु यीशु मसीह के विषय में ठोकर खाई, यानी कि प्रभु यीशु मसीह का आदर उन्होंने नहीं किया, आदर और सम्मान नहीं किया। जब उन्होंने आदर सम्मान नहीं किया तो वहां चमत्कार नहीं हो पाया। पढ़िएगा पांच पांच वचन तक।
प्रभु यीशु ने उनसे कहा, भविष्यवक्ता को अपने देश और अपने कुटुंब और अपने घर को छोड़ और कहीं भी निरादर नहीं होता।
हाँ हम्म
वह वहां कोई सामर्थ का काम न कर सका,
प्रभु यीशु मसीह वहां कोई सामर्थ्य का काम नहीं कर सके।
केवल थोड़े से बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें चंगा किया।
थोड़े से बीमारों को हाथ रखना पड़ा प्रभु यीशु मसीह को। थोड़े से बीमारों पर हाथ रखकर प्रभु यीशु मसीह ने चंगा किया, कोई सामर्थ्य का काम नहीं कर सका। क्यों नहीं कर सका? क्योंकि उन्होंने आदर सम्मान नहीं किया। यहां आदर और सम्मान नहीं होता, वहां पर चमत्कार नहीं होते। जहां पर यीशु मसीह के चेलों का, यानी कि जो परमेश्वर के दास हैं, पास्टर हैं, उनका आदर सम्मान नहीं होता, वहां नहीं होता कुछ भी। हम लोगों के घरों में जाते हैं, लोग हमें प्रार्थना के लिए अपने घरों पे बुलाते हैं, हमें पता होता है जो घर आदर और सम्मान करते हैं, हमें पता चलता है, और वो आशीष उनके घर में रहती है। और जो आदर और सम्मान नहीं करते <coughs> तो वहां उतना ही चमत्कार होता है, थोड़े से लोगों पे हाथ रखा और चंगे हो गए। तो आदर और सम्मान। फिर कहते हैं प्रभु यीशु मसीह जी, लूका चार अध्याय चौबीस पच्चीस छब्बीस सताईस, लूका चार अध्याय चौबीस से लेकर सताईस वचन तक। वो रब्बा शीदा रखा रसा खबा नाता नखा लसो को बुरु सबा हिंदा नखा रसा बला शदा रखा ला खबर नमा। लूका चार अध्याय चौबीस वचन।
उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं,
प्रभु यीशु मसीह ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं,
कोई भविष्यवक्ता अपने देश में मान सम्मान नहीं पाता।
भविष्यवक्ता अपने देश में मान सम्मान नहीं पाता।
मैं तुमसे सच कहता हूं कि एलिय्याह के दिनों में जब साढ़े तीन साल तक आकाश बंद रहा, यहां तक कि सारे देश में बड़ा अकाल पड़ा, तो इज़राइल में बहुत सी विधवाएं थी,
हम्म हम्म हम्म
पर एलिय्याह उनमें से किसी के पास नहीं भेजा गया, केवल सैदा की सारपत में एक विधवा के पास गया।
हाँ, तो प्रभु यीशु जी कहते हैं, देखो जब साढ़े तीन साल का अकाल पड़ा था एलिया के समय में, प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं एलिया के समय में साढ़े तीन साल का अकाल पड़ा था, इसका मतलब प्रभु यीशु जी कह रहे हैं तो हकीकत है। कहते कि यहां एलिया का कोई सम्मान, आदर सम्मान करने वाला नहीं था अपने देश में, तो इसलिए उसको सैदा के एक सारपत नगर की विधवा के पास भेजा गया। इजराइल में भी तो कई विधवाएं थी, उनके पास भी भेज देते, लेकिन वहां आदर सम्मान नहीं था। वहां आदर सम्मान देश के दूसरे देश में जाकर उसका आदर सम्मान हो रहा है और वो विधवा के जीवन में चमत्कार होता है। आपको मालूम है साढ़े तीन साल अकाल रहा और वो ब्लस रही। फिर प्रभु यीशु मसीह एक बात और कहते हैं, हाँ पढ़ना।
मैं तुमसे सच कहता हूं कि एलिय्याह के दिनों में जब साढ़े तीन वर्ष तक आकाश बंद रहा, यहाँ तक कि सारे देश में बड़ा अकाल पड़ा, तो इज़राइल में बहुत सी विधवाएं थी, पर एलिय्याह उनमें से किसी के पास नहीं भेजा गया, केवल सैदा के सारपत में एक विधवा के पास।
आगे पढ़,
और एलीशा भविष्यवक्ता के समय इज़राइल में बहुत से कोढ़ी थे।
हाँ रुक जा कर पुत्र, ਜਦੋਂ ਡੰਡੀ ਆਵੇ ਰੁਕ ਕੇ ਅਗਲੀ ਸੈਂਟੈਂਸ ਨੂੰ ਪੜਿਆ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਪੜੋ एलीशा तो।
एलीशा भविष्यवक्ता के समय
हाँ तो पहले एलिया की बात हो रही है, अब अलीशा की। अलीशा भविष्यवक्ता के समय
इज़राइल में बहुत से कोढ़ी थे,
इज़राइल के अंदर बहुत से कोढ़ी थे, पर यीशु मसीह कह रहे हैं इज़राइल देश के अंदर बहुत से कोढ़ी थे। हम्म
पर सीरियावासी नामान को छोड़ उनमें से कोई शुद्ध नहीं किया गया।
हाँ, लेकिन नमान जो सेनापति था, वो जो कोढ़ी था, वो ठीक हुआ। वो कहां का रहने वाला था? सीरिया का रहने वाला था, दूसरे देश का रहने वाला था। हालांकि इज़राइल के अंदर भी कोढ़ी थे, वो ठीक नहीं हुए, उनके जीवन में चमत्कार नहीं हुआ। सीरिया का जो था नमान सेनापति था, जो कोढ़ी था, वो ठीक हो गया, क्योंकि जैसा उसे कहा गया, परमेश्वर के दास ने कहा इसमें सात बार डुबकी लगा, उसने लगा ली, उसने उसका आदर मान किया और लगा ली और चमत्कार हो गया। तो परमेश्वर जी कहते हैं अपने देश में, अपने यहां आदर और सम्मान जहां नहीं होता वहां चमत्कार भी नहीं होता। तो अगर आप चाहते हैं, आ, मतलब आपके जीवन में चमत्कार होता है मध्यस्थ की प्रार्थना से, जब पास्टर जी प्रार्थना करते हैं तो आप आदर सम्मान करते हैं तो आपके जीवन में चमत्कार होता है। जब आप आदर सम्मान नहीं करते तो चमत्कार नहीं होता। <coughs> मैं देखता हूं चर्च में कई लोग विश्वास के साथ कपड़े को छू छूने की कोशिश करते हैं कि चलो कपड़ा ही छू लेते चंगा हो जाएंगे। कुछ कोई लोग ऐसे हैं जो पैर को हाथ लगाने की कोशिश करते हैं, चलो पाँव को हाथ ही लगा ले हम लोग ठीक हो जाएंगे। उनके अंदर श्रद्धा होती है, उनके अंदर आदर होता है, उनके अंदर सम्मान होता है। और कैसे आदर मान और सम्मान करते हैं। और कुछ लोग होते हैं मतलब अकड़ कर ऐसे बैठे रहते हैं, तो उनके जीवन में ठीक है प्रार्थना ही करवानी है करवा लेंगे, तो उनकी जो भावना होती है। तो अगर आप चाहते हैं कि परमेश्वर के दास आपके लिए प्रार्थना करें और चमत्कार आपके जीवन में हो, तो आप उनके प्रति आदर और सम्मान की निगाह रखें, तो परमेश्वर आपके जीवन में काम करेंगे। आदर <coughs> आदर प्लस आज्ञा पालन प्लस एक्शन। अभी मैं आपको बताऊंगा। आदर करें और आज्ञा, आदर करते हुए आज्ञा पालन करें। आज्ञा पालन का मतलब यहां वो नहीं है कोई भी इधर का उधर का नहीं मैं कह रहा। आदर, आज्ञा पालन का मतलब यह है जैसे सूखे हाथ वाला था ऐसे प्रभु यीशु जी ने कहा बीच में खड़ा हो, वो खड़ा हो गया। प्रभु यीशु जी ने कहा हाथ बढ़ा, उसने ऐसे बढ़ा दिया, आज्ञा पालन किया, सीधा हाथ, चलो एकदम से सूखा हाथ हरा हो गया। नमान से कहा, कोढ़ी से, सेनापति से, परमेश्वर के दास ने इसमें सात बार डुबकी लगा, आदर किया उसने और आज्ञा का पालन किया। आज्ञा पालन करके उसने एक्शन किया, जैसे उसने एक्शन किया सात बार डुबकी लगाई, चमत्कार हो गया। तो आदर करें, आज्ञा का पालन करें और एक्शन साथ में तुरंत। उसने आदर किया, आज्ञा पालन किया और एकदम से एक्शन किया, हाथ बढ़ा दिया। चलेंगे अभी और भी हम लोग परमेश्वर के वचनों में से समझेंगे इस बात को। तो इसमें कोई शक नहीं है, मध्यस्थ की प्रार्थना से चमत्कार होते हैं, कोई शक नहीं है। पहली बात, आप खुद प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर चमत्कार करते हैं। दूसरा, जिस पे परमेश्वर अनुग्रह करना चाहें करते हैं और चमत्कार करते हैं। तीसरा, परमेश्वर के दास लोग प्रार्थना करते हैं और चमत्कार होते हैं। और चमत्कार ना होने के कारण मैंने आपको कहा, जब आप प्रार्थना करते हैं अविश्वास के साथ तो नहीं होते, जब बुड़बुड़ाते हैं आप तो भी परमेश्वर आप पर तरस नहीं खाते। तीसरा, जे अगर आप आदर सम्मान करते हैं तो परमेश्वर दास लोगों के द्वारा आप ब्लेस होते हैं। अगर आप आदर सम्मान नहीं करते तो आप आशीष नहीं पाते, आपके जीवन में चमत्कार नहीं होते। ए, प्रेरितों के काम पढ़िएगा, प्रेरितों के काम पांच अध्याय चौदह पंद्रह और सोलह वचन। प्रेरितों के काम पांच अध्याय चौदह पंद्रह और सोलह वचन।
विश्वास करने वाले बहुत से पुरुष और स्त्रियां प्रभु यीशु की कलीसिया में बड़ी संख्या में मिलते रहे।
हाँ, हम्म
यहाँ तक कि लोग बीमारों को सड़कों पर ला लाकर खाटों और खटोलों पर लिटा देते थे कि जब पतरस आए तो उसकी छाया ही उनमें से किसी पर पड़ जाए।
हम्म
यरूशलेम के आसपास के नगरों से भी बहुत लोग बीमारों और अशुद्ध आत्माओं के सताए हुओं को ला लाकर इकट्ठे होते थे और सब अच्छे कर दिए जाते थे।
हाँ, तो यहां पर क्या हो रहा है, परमेश्वर के दास लोगों का आदर सम्मान हो रहा है और लोग भीड़ की भीड़ लेकर आ रहे हैं, वहां पहुंच रहे बीमारों को लेकर आए, आदर के साथ सम्मान करते हुए, और कि इतना आदर सम्मान करते हैं, वो कहते हैं अगर परछाई भी ऊपर से आ गई हमारे बीमार के ऊपर तो भी चंगा हमारा बीमार हो जाएगा, हम तो भी हमारा आदमी चंगा हो जाएगा।
तो इतना आदर और सम्मान करते हुए लेकर आ रहे हैं और लोग चंगे हो रहे हैं। ये मध्यस्थ की प्रार्थना है। पहला आप खुद प्रार्थना करते हैं, प्रभु काम करते हैं, चमत्कार करते हैं। दूसरा, जब परमेश्वर करना चाहते हैं, कृपा जिस पे अनुग्रह करना चाहते हैं, वो कहते हैं मैं अनुग्रह करूंगा, तो चमत्कार करते हैं। तीसरा, जब पास्टर आपके लिए प्रार्थना करते हैं तो चमत्कार होते हैं, और जब आदर और सम्मान नहीं करते तो नहीं भी होते। प्रभु यीशु मसीह खुद कहते हैं, आप प्रेरितों का काम आठ अध्याय पढ़िएगा, पांच छह और सात वचन। प्रेरितों के काम आठ अध्याय पांच छह और सात।
और फिलिप्पुस सामरी नगर में जाकर लोगों में मसीह का प्रचार करने लगा।
हाँ, यहाँ पर फिलिप्पुस है। फिलिप्पुस सामरी नगर में जाकर प्रभु यीशु मसीह का प्रचार करने लगा।
जो बातें फिलिप्पुस ने कही उन्हीं लोगों ने सुनकर और जिन्हें वह दिखाता था उन्हें देखकर एक चित होकर मन लगाए।
हम्म हम्म दोबारा दोबारा पढ़ो।
जो बातें फिलिप्पुस ने कही उन्हीं लोगों ने सुनकर और जो चिन्ह वह दिखाता था
हाँ हाँ, जो चिन्ह वह दिखाता था, जो चिन्ह वह दिखाता था,
उन्हें देख देखकर एक चित होकर मन लगाया, क्योंकि बहुतों में से अशुद्ध आत्माएं बड़े शब्द से चिल्लाती हुई निकल गई
हाँ। हाँ, बहुतों में से अशुद्ध आत्मा निकल गई,
और बहुत से लकवे के रोगी और लंगड़े भी अच्छे किए गए
लकवे के रोगी चंगे हुए, लंगड़े चंगे हुए।
और उस नगर में बड़ा आनंद छा गया।
हाँ, हालेलुया। तो ये मध्यस्थ की प्रार्थना, यानी कि जब पास्टर लोग प्रार्थना करते हैं तो प्रभु चमत्कार करते हैं। या फिलिप्पुस प्रार्थना कर रहा है, लोग चमत्कार हो रहे हैं। जब पतरस प्रार्थना कर रहा है, चमत्कार हो रहे हैं। जब पौलुस प्रार्थना कर रहा है, चमत्कार होते हैं। आज भी परमेश्वर के दास प्रार्थना करते हैं, चमत्कार होते हैं। लेकिन प्रभु यीशु मसीह जी ये कहते हैं, यहां पर आदर मान और सम्मान नहीं होता, वहां पर चमत्कार नहीं होते। प्रभु यीशु जी ने खुद थोड़े से लोगों पे हाथ रखा और लोगों को हाथ रखकर चंगा किया, और फिर वो बात कही आदर सम्मान वाली। हालेलुया। तो इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, अगर आप चमत्कार पाना चाहते हैं तो परमेश्वर के दास लोगों का आदर करें, आज्ञा का पालन करें और एक्शन करें। एक्शन जो है वो बहुत जरूरी है। <coughs> मान लो नुमान कोढ़ी था, नुमान कोढ़ी गया और अगर वो एक्शन ही नहीं करता, अगर वो डुबकी नहीं लगाता तो कैसे चंगा होता? जब भी मैं आपको, आपको बताऊं, ये नहीं कहा गया था कि बैतसैदा का जो कुंड है उसके पास बैठने से, उसके किनारे पे बैठने से क्या हो जाएगा, चमत्कार हो जाएगा। एक्शन करना था और उसके अंदर डुबकी लगानी थी, एक्शन करना था, डुबकी लगानी थी। पर यीशु जी ने कहा मन से विश्वास करो, लेकिन बपतिस्मा ले, डुबकी लगा, एक्शन करना है। तो जैसे ही परमेश्वर के दास लोग आप लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं, चाहे ऑनलाइन प्रार्थना करते हैं और चाहे चर्च में प्रार्थना करते हैं, आप मौजूद होते हैं, आमने सामने बैठ के प्रार्थना करते हैं, जब आप प्रार्थना karwane k leaa आते हैं, देखिए आपको एक्शन करना है। अगर वो 12 साल की जो लहू बहने वाली रोग था जिसे औरत को, अगर वो कहती मैं मन में विश्वास कर लेती हूं और बस ठीक हो जाऊंगी, तो बात और थी। उस उन्हें मन में रखा कि मैं कपड़े को छूना है, उसने एक्शन किया, प्रभु यीशु मसीह गए, उसके कपड़े को छू लिया और चंगी होगी। जब यह कहा जाता है कि प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपकी बीमारी निकल रही है, आप कहें हाँ आमीन, हाँ मेरी बीमारी प्रभु यीशु मसीह के नाम से निकल रही है। एक्शन करें। जब यह कहा जाता है कौन कौन आशीष लेना चाहता है, आप कहें मैं आशीष लेना चाहता हूं। कौन लोग परमेश्वर से प्रेम करते हैं? मैं परमेश्वर से प्रेम करता हूं। कौन लोग परमेश्वर की आज्ञा का पालन करना चाहते हैं? मैं करना चाहता हूं। कौन लोग अपने, कौन लोग अपने जीवन में चमत्कार पाना चाहते हैं? मैं पाना चाहता हूं। ये नहीं कहे हाँ मन में तो विश्वास है ही है ना, हाथ खड़ा करने की क्या जरूरत है, हाँ कहने की क्या जरूरत है। हाँ मतलब आमीन भी कह सकते हैं आप, हाँ भी कह सकते हैं, जो भी। तो एक्शन, देरी नहीं करनी चाहिए, देरी नहीं करनी चाहिए। जैसे आपने सुना कि मुझे कहा जा रहा है तुरंत एक्शन ले, तुरंत। वो रब्बा ला शादा रख ला सखा बा हो रब्बा बाबा बाबा राशिदा रख रसखा बा रब्बा, तुरंत एक्शन लेने, एकदम से कार्य कर दे। ये विश्वास का एक्शन होता है, ये, ये विश्वास का अंगीकार होता है। ये आपके अंदर जो विश्वास होता है ना, वो एक्शन करता है। कितने लोग परमेश्वर से प्रेम करते हैं, आप कहते हैं हाँ मैं करता हूं। कितने लोग आशीष लेना चाहते हैं, हाँ मैं लेना चाहता हूं। कुछ लोग देखते हैं ओ मेरे साथ वाला क्या बोलेगा, ये क्या कह रहे हैं। आपको उस समय ये सोचना है मैं अकेला हूं और मेरे सामने परमेश्वर है, बस। <coughs> तो आदर, आज्ञा पालन ते एक्शन जब आप करेंगे तो चमत्कार अपने आप हो जाएगा। और जब एक्शन नहीं करते एकदम से, मान लो अगर आप बीमार हैं तो जैसे कहा गया प्रभु यीशु मसीह के नाम से चंगाई आपकी तरफ आ रही है, आप कहें हाँ आमीन, मैं चंगा हो रहा हूं, मैं चंगी हो रहा हूं। और बस फिर ये नहीं, आप चेक करें, उछलें। अगर आप पे दर्द हो रहा था तो उछलें, कूदें, चेक करें, देखें कहां था दर्द पहले, और फिर गवाही दें, फिर गवाही देने के लिए तैयार हो जाएं। उछलें, कूदें, एकदम से देखें, चेक करें। जब आप संडे को चर्च में आते हैं, जब प्रार्थना हो रही होती है, ठीक है, देखिए एक बहन आई थी यहां पर, मुझे नहीं मालूम कहां से आते हैं वो, तो उसने गवाही दी, स्टेज पे मैंने प्रार्थना की, एकदम से उसने ग्रहण किया, उसके बच्चेदानी का ऑपरेशन हो चुका था। और आपको पता ऑपरेशन में का-, वो उसको बाहर निकाल देते हैं। वो कहते बच्चेदानी आ गई मेरे। ऐसा बड़ा विश्वास का एक्शन किया उसने और गवाही दी। तो ऐसे लोगों के जीवन में परमेश्वर चमत्कार कर देते हैं। अब ये ना सोचें ये मेरे से तो ये हो नहीं सकता, अब ये सोचें कि परमेश्वर से तो सब कुछ हो सकता है ना, परमेश्वर तो सब कुछ कर सकते हैं ना। अब ये ना सोचें पास्टर जी तो ये कर नहीं सकते, पास्टर जी नहीं कर सकते। जब करना ही परमेश्वर ने है और परमेश्वर के लिए कुछ भी कठिन नहीं है, वचन में लिखा है ना, परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं। तो आप एकदम से उठें, आप एकदम से बोलें, आप एकदम से चिल्ला उठें, एकदम से चीख उठें, हाँ परमेश्वर आप मुझे कह रहे हैं, वाओ। जब मैं कहूं उठ प्रकाशमान हो, तेरा प्रकाश आ गया, आप कहें हाँ प्रभु जी हालेलुया, नाचना शुरू कर दें, ये मुझे कहा गया है। ये साथ वाला कहे नहीं नहीं, नहीं मुझे भी क्या, मुझे कहा गया है। अगली लाइन वाला कहे मुझे कहा गया है, पीछे की लाइन वाला कहे मुझे कहा गया है। वहां अगर हजार आदमी, दो हजार आदमी, दस हजार आदमी बैठे हैं, वो कहे मुझे कहा गया है उठ प्रकाशमान हो। जिसने कह दिया उसको कहा गया है उठ प्रकाशमान हो, तेरा प्रकाश आ गया है। हालेलुया। जिस प्रभु यीशु मसीह के नाम से हर एक दर्द खत्म हो जाए। देखा मैंने कईयों को एकदम से कान उनके चंगे होते हुए, एकदम से बोलते हुए, एकदम से आंखों में देखते हुए, एकदम से, नहीं तो वो भी कह सकते हैं कोई नहीं अभी दो चार दिन और देखेंगे, दो चार दिन चेक करेंगे, उसके बाद हम लोग बताएंगे। नहीं, उन्होंने अंगीकार किया, आदर सम्मान करते हुए, आज्ञा पालन करते हुए एक्शन कर दिया। हाँ प्रभु जी आपने मुझे कह दिया, इसका मतलब मेरे लिए हो गया। हालेलुया। तो उनके लिए हो जाता है। देखिए अब्राहम की प्रार्थना से कितना कुछ हुआ, एलिया की प्रार्थना से हुआ, अलीशा की प्रार्थना से हुआ, अय्यूब ने जब अपने मित्रों के लिए प्रार्थना की तो हुआ। यानी कि मध्यस्थ की जो पास्टर लोग हैं, नबी लोग हैं, जब प्रार्थना करते हैं परमेश्वर काम करते हैं, परमेश्वर चमत्कार करते हैं, लेकिन आप उन चमत्कारों को लेने वाले बनना है। अगर आप एक्शन नहीं करते, रिएक्ट नहीं करते, ऐसे बैठे रहते हैं, चाहे ऐसे बैठे रहते हैं, रिएक्ट नहीं करते, अगर आपके ये लू कांटे से खड़े नहीं होते हाथों पे, अगर आपके शरीर में मतलब ऐसे कम कंपनी से नहीं शुरू होती, इसका मतलब वचन आपके जीवन में भी काम नहीं कर रहा। अगर परमेश्वर का वचन आपके लिए है, आप, आपके जीवन में ऐसा होगा कि हाँ प्रभु मुझे कह रहे हैं, प्रभु मुझे कह रहे हैं, प्रभु मुझे कह रहे हैं, तो एक्शन एकदम से आप उठें, हाँ कहें, आमीन कहें, हालेलुया कहें, ताली बजाएं, और परमेश्वर आपके जीवन में काम करेंगे। कोई शक, कोई किंतु, कोई परंतु नहीं है। तो चमत्कार ना होने के, ना होने के तीन कारण क्या है? पहला कारण यह है चमत्कार ना होने का कारण कि आप विश्वास के साथ प्रार्थना में मांगते ही नहीं। दूसरा चमत्कार ना होने का कारण क्या है कि आप बुड़बुड़ाते और कुड़कुड़ाते हैं और परमेश्वर को दया करने का, तरस खाने का मौका ही नहीं देते। और तीसरा कि आप परमेश्वर के दास का आदर सम्मान नहीं करते और जो वो बोल रहे होते हैं उसको अपने अंदर नहीं आने देते और उसके प्रति एक्शन नहीं करते। हाँ आमीन, हाँ प्रभु जी मेरे लिए है सब, आप मुझे कह रहे हैं, नहीं करते, तो चमत्कार नहीं होते। और चमत्कार होने के तीन कारण क्या है? आप विश्वास के साथ प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर चमत्कार कर देते हैं। आप ऐसे व्यवहार रखते हैं, परमेश्वर आपका तरस खाते हैं और परमेश्वर कहते हैं ओ इस पे मैं तरस खाता हूं, इसके जीवन में चमत्कार करता हूं, कर देते हैं। तीसरा, पर, पर, परमेश्वर के दास लोग प्रार्थना करते हैं, आप उसका आदर करते हैं, उनका मान सम्मान करते हैं ना, और एक्शन करते हैं, हाँ प्रभु आपने मुझे कहा है, विश्वास के साथ। और परमेश्वर के नाम से जब पास्टर जी प्रार्थना करते हैं तो आपके जीवन चमत्कार हो जाता है। चमत्कार ना होने के भी तीन कारण मैंने आपको कहे और जो हो चमत्कार होने के भी तीन कारण आपको मैंने बताए हैं। हालेलुया। तो अब बारी है आपकी ब्लेसिंग को पाने की, आशीष को पाने की, चमत्कार को पाने की। तैयार हो जाइएगा, मैं आपके लिए प्रार्थना करना चाहता हूं। <coughs> ओ हालेलुया। जीवते पिता, जीवते परमेश्वर, इस समय जितने लोग हमें लाइव देखते हैं, मेरे पिता मेरे परमेश्वरी बाला बाबा बा रशदा रख लबा सखा बाबा रशदा रख लसखा लबा बा नता नखा रस खोबो। परमेश्वर पिता, जितने लोग मुझे लाइव देखते हैं, इनके जीवन में चमत्कार हो। हे पिता, ये खुद भी प्रार्थना करते हैं विश्वास के साथ, आप इनके जीवन में चमत्कार कीजिए। परमेश्वर पिता जी अपने आप को दीन करते हैं, हलीम करते हैं, नम्र करते हैं, ये आपके विरुद्ध बुड़बुड़ाते नहीं हैं। अगर बुड़बुड़ाए हैं तो क्षमा कीजिए, इन पर तरस खाइए और इनके जीवन में चमत्कार कीजिए। और तीसरा, मेरे प्रभु जी, मैं आपका दास होता हुआ आपने मुझे यहां ठहराया है, आपने मुझे यहां खड़ा किया है कि आपके चुने हुए लोगों के जीवनों में बड़े चिन्ह और चमत्कार हों। परमेश्वर पिता, मैं तो एक पात्र हूं, मैं तो एक विनती करने वाला हूं, चिन्ह और चमत्कार तो आप करने वाले हैं।
लेकिन परमेश्वर ने कहा, परमेश्वर जी आपने कहा जहां आदर और सम्मान होता है वहां चमत्कार होते हैं। परमेश्वर पिता जितने भी लोग आदर और सम्मान करते हैं वो मेरे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। जो आदर और सम्मान नहीं करते वो लाइव नहीं जुड़े। जो आदर करते हैं, सम्मान करते हैं, प्रेम करते हैं, वो लाइव जुड़े हुए हैं। परमेश्वर पिता आज इनके जीवन में चमत्कार हो जाए। जो हाँ कहते हैं, <coughs> जो आमीन करते हैं, जो रिसीव करते हैं, जो ग्रहण करते हैं, जो अपने रोगों को चेक करते हैं और गवाही के लिए तैयार होते हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके रोग गायब हो रहे हैं। प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। सुखदेव प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। सूरज प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। हो रब अल्लाह शादा रखा रखा बारह निमा राजबाला प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। सुदेश प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। रेणुका प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। हो रब अल्लाह शादा रखा अल्लाह सखा लबा विजय प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। राजू प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। विपन प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। रिबा ला शादा रखा रसा बा बाबा नता नखा रसा था नकीता प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। रिया प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। आप ग्रहण करें, हाँ आमीन। हो रब्बा बाबा रशादा रखा ला खा नीलम प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन में चमत्कार हो रहा है। <coughs> हो रब्बा बीबी शिदरी खा रखा बोरा इंदा लखा लखा बा मनिता नखा लखा बोरो सुखो बादी खा इंदा बाला बाला बारा लबा रिदा रखा लखा बाबा इता नखा बारा नमा ओ रिबा बाबा बाबा बाता रखा ला बाबा नीत निक बारा लबा रिदा बाला लबा हिंद बेरे रेबी शिदा बाला बाबा रिदा रखा ला बाबा रोसा खा बा हिंद बेरे रिबी शिद बेरे रिबी शिदा बाला बाला लबा रदा बारा लबा सिदे बेरे रिबी शिदा बाला लबा। राजदीप प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन चमत्कार हो रहा है। हो रिबा ला बाबा मने तना खला हिंद बेरे रिबी शिदे बेरे रिखा बरो नमो तोरो बोत गोरो रोबो शिदा बारा नमा। भूषण प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपके जीवन चमत्कार होता है। मेरे पिता रोबा बाबा बाबा शिदा रखा लबा, आपने मुझे चुना और ठहराया है कि मैं इन लोगों के लिए प्रार्थना करूं, मैं इन लोगों के लिए प्रार्थना करता हूं। परमेश्वर पिता इनके जीवन में चमत्कार करें। पांव की तली से लेकर सिर के बालों तक का हर एक रोग प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपको छोड़कर जा रहा है। पांव की तली से लेकर सिर के बालों तक का रोग प्रभु यीशु मसीह के नाम से बाहर निकल रहा है। आपके रोग बाहर निकल रहे हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। पथरियां बाहर निकल रही हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। गांठें गायब हो रही हैं <coughs> प्रभु यीशु मसीह के नाम से। वो रब अल्लाह शी हिंदा बाबा रोसा खा लाशादा रखा लबा बाबा हिंदे बेरे रेबे शेदा बेरे लबा। लहू बहने की बीमारी गायब हो रही है प्रभु यीशु मसीह के नाम से। लहू बहने की बीमारी तुझे आज्ञा देता हूं, इसी वक्त, इसी वक्त थम जा। सारा लकोरिया से प्रभु यीशु मसीह के नाम से चंगाई आ रही है। सब गुप्त रोगों से प्रभु यीशु मसीह के नाम से चंगाई आती है। आपके पेट के रोगों से प्रभु यीशु मसीह आपको चंगा करते हैं। आपकी आंखों के रोगों से प्रभु यीशु मसीह आपको चंगा करते हैं। आपके कान के रोगों से प्रभु यीशु मसीह आपको चंगा करते हैं। आपके दिमाग की नसों को प्रभु यीशु मसीह नॉर्मल करते हैं। आपके हार्ट के रोगों से प्रभु यीशु मसीह आपको चंगा करते हैं। आपकी शुगर को नॉर्मल करते हैं प्रभु यीशु मसीह। आपके बीपी को नॉर्मल करते हैं प्रभु यीशु मसीह। आपके कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल करते हैं प्रभु यीशु मसीह। हो रब अल्लाह शिदा बरनमा। जिनके खून की कमी है प्रभु यीशु मसीह के नाम से खून की कमी पूरी होती है। हीमोग्लोबिन की कमी दूर होती है। जिनके मणके हिल गए हैं, रीढ़ की हड्डी के, कमर के, प्रभु यीशु मसीह के नाम से चंगाई आती है। इसी वक्त, इसी वक्त, इसी वक्त, इसी वक्त प्रभु यीशु मसीह के नाम से चंगाई आ रही है। आपकी कमर की दर्द गायब हो रही है, डिस्क प्रॉब्लम दूर हो रही है, प्रभु यीशु मसीह के नाम से चंगाई आती है। सर्वाइकल प्रभु यीशु मसीह के नाम से गायब हो रहा है। थायराइड प्रभु यीशु मसीह के नाम से गायब हो रहा है। थायराइड की बीमारियां, माइग्रेन की बना-, बीमारियां निकल रही हैं। सर्वाइकल के रोग निकलते हैं, किडनी के रोग दूर हो रहे हैं, लीवर में चंगाई आती है, कैंसर प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर होती है, टीबी प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर होती है, खांसी प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर होती है। इन दिनों में जो वायरल बुखार है प्रभु यीशु मसीह के नाम से वो दूर होता है। प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों पे दया करो और इस वायरल बुखार से बचाएं, इस वायरल खांसी से बचाएं, खांसी और जुकाम से बचाएं। परमेश्वर पिता इन लोगों पे दया करें। और जिनको जॉब की जरूरत है, सरकारी नौकरी की जरूरत है, प्रभु यीशु मसीह के नाम से ये ब्लेस हो जाएं। जिनके एग्जाम है, टेस्ट हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से वो क्लियर हो जाएं, सफलता पाएं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से सफलता पाएं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से सफलता पाएं। प्रभु यीशु मसीह के नाम से सफलता आपकी ओर आती है। जो घर बनाना चाहते हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से सफलता आपकी ओर आती है। जिन, जिन्होंने फैलने लगाई हैं विदेश जाने की, प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपका विदेश जाने की फैलने लगी हुई जो वो पास होती हैं, प्रभु यीशु मसीह आपकी मदद करते हैं। कोर्ट केसों से, पुलिस केसों से प्रभु यीशु मसीह आपको आजाद करते हैं। हर एक नशे से प्रभु यीशु मसीह आपको आजाद करते हैं। नशे की आत्मा आपके जीवन से, आपके घर से बाहर निकलती है। लड़ाई की आत्मा प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर होती है।
जिन बच्चों की शादी होने वाली है और हो नहीं पा रही, प्रभु यीशु मसीह के नाम से जिन बच्चों की शादी होने वाली है, आपके लिए अच्छे रिश्ते आ रहे हैं, आपकी अच्छी जगह पर शादी होने जा रही है, प्रभु यीशु मसीह के नाम से ब्लेसिंग आपकी ओर आती है। जो जमीन खरीदना चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह जी आपको ब्लेस करते हैं। जो लोग जमीन को बेचना चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह आपको ब्लेस करते हैं। जो लोग पशुओं को खरीदना चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह आपको ब्लेस करते हैं। जो लोग गाड़ियों को खरीदना चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह आपको ब्लेस करते हैं। ट्रैक्टर को, ट्रक को, टैक्सी को, ऑटो को, जो भी आप चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से ब्लेसिंग आती है। <coughs> नाक के रोगों से प्रभु यीशु मसीह आपको चंगा करते हैं। गले के रोगों से प्रभु यीशु मसीह आपको चंगा करते हैं। पांव की तली से लेकर सिर के बालों तक का रोग, बालों का झड़ना, बालों की प्रॉब्लम प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर होती है। आज प्रभु यीशु मसीह इसी समय आपको चंगा करते हैं। जिस बीमारी का मैंने नाम नहीं लिया, बवासीर प्रभु यीशु मसीह के नाम से बाहर निकलती है। जिस किसी बीमारी का मैंने नाम नहीं लिया, वो सारी बीमारियां प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपको छोड़ती हैं, बाहर जा रही हैं। खाने पीने की एलर्जी दूर होती है प्रभु यीशु मसीह के नाम से। स्किन प्रॉब्लम, चमड़ी के रोग दूर होते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। गोल गोल जिनके चक्कर से बन जाते हैं, दाद खुजली प्रभु यीशु मसीह के नाम से गायब होती है। परमेश्वर पिता इनकी आंखों की रोशनी बढ़ जाए। परमेश्वर पिता इन्हें कानों से साफ सुनाई देने लगे। परमेश्वर पिता जो चल नहीं सकते, जो लाठी के सहारे चलते हैं, आज लाठी को फेंकें और प्रभु यीशु मसीह आपके नाम से वो चलने फिरने लग जाएं। परमेश्वर पिता दया करो, दया करो। जो चल नहीं सकते प्रभु यीशु मसीह के नाम से चलें। हर एक रोग और बीमारी खत्म हो जाए। परमेश्वर पिता जिनके घर में पैसा नहीं ठहरता, जिनके घरों में कमाई नहीं ठहरती, प्रभु यीशु मसीह के नाम से इनके घर में कमाई ठहरे, इनके घरों में पैसा ठहरे। जिनके परिवार के लोग अलग अलग रहते हैं लड़ाई झगड़े के कारण, प्रभु यीशु मसीह के नाम से एक हो जाएं। इनकी दुकान पे काम आए, इनकी दुकान ब्लेस हो जाए, इनका बिजनेस ब्लेस हो जाए। जो प्रॉपर्टी को खरीदते हैं बेचते हैं उनका बिजनेस ब्लेस हो जाए। सब आने वाली रुकावटें प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर हो जाएं। प्रभु भाई सतीश को आपके हाथों में सौंपता हूं। जो भी उनका प्रॉपर्टी का बिजनेस है प्रभु यीशु मसीह के नाम से ब्लेस होता है। सब आने वाली बीच में रुकावटें प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर करते हैं। सतवीर का जो प्रॉपर्टी का काम है प्रभु यीशु मसीह के नाम से ब्लेस होता है। आने वाली रुकावटों को प्रभु यीशु मसीह के नाम से दूर करते हैं। परमेश्वर पिता इन लोगों पे दया करें, इनका बिजनेस बड़े फले और फूले, इनकी दुकानें बड़े फले और फूले, इनकी कमाई को ये खाएं। जो बच्चे सीख रहे हैं, कोई कोर्स करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से वो ब्लेस हो जाएं। कृपा कर प्रभु यीशु जी, संदीप पे दया कर परमेश्वर पिता, अपने लोगों पे दया कर परमेश्वर पिता, अनुग्रह कर, कृपा कर सृजनहार परमेश्वर पिता, जो कुछ ये चाहते हैं मांगते हैं इनके लिए पूरा हो जाए। और अब मैं प्रार्थना करता हूं पवित्र आत्मा के लिए। परमेश्वर पिता, आपने कहा जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यों ना देगा। लूका के इंजील में आपने कहा मेरे परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूं, जो लोग पवित्र आत्मा को पाना चाहते हैं, जो लोग आपके प्यासे हैं, प्रभु यीशु मसीह जी इन्हें पवित्र आत्मा मिले, इन्हें पवित्र आत्मा मिले, इन पर पवित्र आत्मा उतर आए प्रभु यीशु मसीह के नाम से, इन पर पवित्र आत्मा उतर आई। हो रब्बा बाबा बाबा ऋषिदा लखा लबा बा रथा रखा लबा नमा। जो अन्य भाषा का वरदान चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से अन्य भाषा बोलने लगे। ओ रब्बा बाबा राशादा रखा ला सबा बाबा रा, ओ रब्बा बाबा ला शेदा बाला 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 लबा रिदा बाला लबा, ओ रब्बा बाबा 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 रखा लबा लबा रदा बाला लबा रिदा बाला लबा, इंदे बेरे रे तेरे वे तके रे बिशिदा बाला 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 लबा रिदा बाला बाला लबा रदा बाला लबा, ओ रब्बा बाबा राशादा रब्बा। आप पर पवित्र आत्मा उतर रहा है, आप पर पवित्र आत्मा उतर रहा है, आप पर अभिषेक उतर रहा है, आप पर अन्य भाषा का वरदान आ रहा है। आप ग्रहण करें और आप बोलना शुरू करें, बोलना शुरू करें, बोलना शुरू करें। ओ रब्बा लाशादा रखा लासा, ओ रब्बा बाबा बाबा राशादा रखा रसा खरा बाबा बोरो शादा रब्बा। पवित्र आत्मा जी ने छू लीजिए, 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 पवित्र आत्मा जी ने छू लीजिए। वो रब्बा शिदा रखा ला सखा बाबा राशादा रब्बा। इनके जीवन से दुष्ट आत्मा बाहर निकले प्रभु यीशु मसीह के नाम से। जादू टोने की ताकतें बाहर निकले, दुष्ट आत्मा बाहर निकले प्रभु यीशु मसीह के नाम से। इनके घर से दुष्ट आत्मा बाहर निकले, इनकी प्रॉपर्टी से दुष्ट आत्मा बाहर निकले, इनके बिजनेस से दुष्ट आत्मा बाहर निकले प्रभु यीशु मसीह के नाम से आज्ञा देता हूं। परमेश्वर पिता ने ब्लेस करो, आशीष करो, कृपा करो, इनकी मदद करो। रिबा शीदा रखा रसा बाबा ना। और इस समय में मैं विशेष प्रार्थना करता हूं, मेरे प्रभु यीशु मसीह जी, जितने लोग अपनी बलिदान आपको अर्पण करते हैं, जितने लोग अपनी भेंटें आपको देते हैं, <coughs> वो सारे भेंट, सारे बलिदान स्वर्गीय पिता ग्रहण करो। पेटीएम के द्वारा, गूगल पे के द्वारा, अकाउंट में ट्रांसफर के द्वारा, कैसे भी ऑनलाइन जो अपने बलिदान अर्पण करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से ब्लेस हो जाएं, इनकी धन संपत्ति ब्लेस हो जाए। इतनी आशीष दे मेरे प्रभु यीशु जिनके पास रखने के लिए जगह भी ना रहे। परमेश्वर पिता ने ब्लेस करें, इनकी धन संपत्ति को ब्लेस करें, इनके बच्चों को ब्लेस करें, इनके परिवार को ब्लेस करें, इनका पैसा बीमारियों पर न लगे, टूट फूट पर न लगे, ये लोग धन्य हो जाएं। धन्यवाद मेरे पिता परमेश्वर, आपने इनके मन को खोला ताकि ये आपको बलिदान अर्पण कर सकें। आशीष दो, मदद करो, मेरी ये प्रार्थना उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से, आमीन, आमीन।